हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने channel Puzzlemania With Ankur में। जैसा कि कल ibps po PRE का एक दिन की सारी शिफ्ट का एग्ज़ाम कंप्लीट हो गया और अगर और अगर अटैम्प्ट की बात करें तो अटैम्प्ट में एक कॉम्बिनेशन देखने को मिला है। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स के अटैम्प्ट अच्छे भी हुए हैं और काफ़ी सारे स्टूडेंट्स के अटैम्प्ट कम भी हुए हैं, खासकर सेकंड शिफ्ट में। सेकंड शिफ्ट में बहुत सारे स्टूडेंट्स के अटैम्प्ट कम देखने को मिले हैं। अब बहुत सारे स्टूडेंट्स कमेंट कर रहे थे कि सर क्वांट में मैं एक डीआई में फंस गया, वहाँ मेरे क्वांट में अटैम्प्ट कम हो गए। कोई बता रहा था कि सर मेरे रीजनिंग में पजल में फंस गया, वहाँ हमारे अटैम्प्ट कम हो गए। देखो दोस्तों, ये कॉमन सी चीज़ है, ये आप ही के साथ नहीं बहुत सारे स्टूडेंट्स के साथ हुआ है कि उनका टाइम वेस्ट हुआ है। लेकिन सबसे बड़ी बात क्या है कि टाइम वेस्ट होने के बाद वहाँ से कैसे आपने स्पीड पकड़ी और ठीक-ठाक अटेम्प्ट किए, ये चीज़ मायने रखती है। और काफ़ी सारे स्टूडेंट्स के साथ ये चीज़ देखने को मिली है कि उनका 4 से 5 मिनट या 6 मिनट ख़राब होने के बाद भी उन्होंने स्पीड पकड़ी और वो ठीक-ठाक अटेम्प्ट करके आए हैं। एग्ज़ाम के एक दिन पहले मैंने एक चीज़ कहा था आपसे कि दो चीज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगी एग्ज़ाम में, एक है क्वेश्चन का सिलेक्शन और दूसरा है एक्यूरेसी। और कल के एग्ज़ाम में क्वेश्चन का सिलेक्शन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहा है और काफ़ी सारे स्टूडेंट्स का जो जिनका क्वेश्चन का सिलेक्शन अच्छा रहा है उनके अच्छे अटेम्प्ट भी देखने को मिले हैं। और जिनका 11 तारीख में एग्ज़ाम है उनसे भी मैं यही कहूँगा कि आप 10 क्वेश्चन ऐसे कर लीजिए जो जल्दी बन जाए, जिससे एक कॉन्फिडेंस आपको आ जाए, तभी आप पजल्स को उठाएँ या फिर और भी चीज़ों को उठाएँ। आप शुरुआत में पजल्स को उठा लेते हैं, वहाँ अगर आप टाइम वेस्ट हो गया तो कहीं ना कहीं एक प्रेशर आ जाता है ऊपर से कि अब यहाँ से क्या करें। इसलिए आप पहले पजल्स के अलावा जो मिसलेनियस क्वेश्चन हैं उनको आप पहले कर लें। अगर सेक्शनल कट ऑफ की बात कर लें, काफ़ी सारे स्टूडेंट्स को सेक्शनल कट ऑफ का एक डर लग रहा है। देखो दोस्तों, बिल्कुल आराम से आपका सेक्शनल कट ऑफ निकल जाएगा। मैं इंग्लिश की, क्वांट की और रीजनिंग की सेक्शनल कट ऑफ की बात करें तो 10 के अंदर ही तीनों की कट ऑफ हमें देखने को मिलेगी। और अगर एक एवरेज अटेम्प्ट की बात करें जो देखने को मिले हैं कल के एग्ज़ाम में, तो काफ़ी सारे स्टूडेंट्स के 60 से 70 के बीच में देखने को मिले हैं और 60 प्लस बहुत अच्छे अटेम्प्ट हैं। अगर आपके तीनों सेक्शन में ठीक-ठाक अटेम्प्ट हैं तो 60 प्लस बहुत अच्छे अटेम्प्ट हैं। और अगर कट ऑफ की बात करें तो वैकेंसी ठीक-ठाक है और उम्मीद है कि प्री के रिजल्ट के पहले जो वैकेंसी हैं वो और भी बढ़ सकती हैं। इसलिए कट ऑफ हमें 60 के अंदर ही देखने को मिलेगी, मतलब कि 55 से 60 के बीच में हमें जनरल की, ईडब्ल्यूएस की और ओबीसी की, ये तीनों की कट ऑफ हमें बिल्कुल देखने को मिल सकती है। अब जिनका 11 तारीख में एग्ज़ाम है, बिल्कुल बिंदास होकर एग्ज़ाम दीजिए। अभी जितने भी दिन हैं अच्छे से प्रैक्टिस कीजिए, आप डीआई की प्रैक्टिस कीजिए, पजल्स की प्रैक्टिस कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा मॉक टेस्ट दीजिए। और जिनका एग्ज़ाम हो गया है बिल्कुल आप आईबीपीएस क्लर्क पर फोकस कीजिए और साथ में आप मेंस की तैयारी पर भी फोकस कीजिए, क्योंकि दो एग्ज़ाम आपके हो चुके हैं, एसबीआई पीओ और ibpspo।
तो अब मेंस की तैयारी स्टार्ट कर दीजिए और साथ में IBPS clerk पर भी फोकस कीजिए। बाकी आप कमेंट में ज़रूर बताएं कि कल आपका किस शिफ्ट में एग्ज़ाम था, कितने आपके टोटल अटैम्प्ट हुए हैं, क्वांट, रीजनिंग और इंग्लिश में आपके कितने कितने अटैम्प्ट हुए हैं। बाकी मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए धन्यवाद।